Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं JEROME BRUNER'S की CONSTRUCTIVIST THEORY के बारे में। JEROME BRUNER एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे। इन्होंने पीएचडी की थी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से एंड ये न्यूयॉर्क में न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर भी थे। इन्होंने बहुत ही ज़्यादा योगदान दिया था। ट्वेंटी सेंचुरी में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट साइकोलॉजिस्ट माने जाते हैं। सो हम ब्रूनर्स की CONSTRUCTIVIST THEORY को हम फोर पार्ट्स में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम representation of knowledge, second spiral curriculum, third discovery learning and fourth categorization. इस तरह से चार पार्ट्स में ये पूरे मेन कॉन्सेप्ट जो है थियरी के हम पढ़ने वाले हैं। अब ये चारों के अंदर फिर से सब कैटेगरीज है, वो हम डिस्कस करेंगे एक एक करके। सो कंस्ट्रक्टिविज्म क्या होता है? कंस्ट्रक्टिविज्म यानी कि कंस्ट्रक्ट करते जाना, कोई चीज़ कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन यानी एक के ऊपर एक बनाते जाना, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन करते जैसे। सो, ये major theme of the theory of Bruner is learning is an active process in which learners construct new ideas और concepts based upon their current और पास्ट नॉलेज। इसका मीनिंग ये है कि जो भी लर्नर होता है वो अपनी जो न्यू आइडियाज, न्यू, न्यू नॉलेज जो कंस्ट्रक्ट करते जा रहा है वो अपने पास्ट नॉलेज के ऊपर कंस्ट्रक्ट करते जा रहा है या करंट नॉलेज के ऊपर कंस्ट्रक्ट करते जा रहा है। सो ये कंस्ट्रक्ट करते जा रहा है अपनी न्यू नॉलेज पुराने नॉलेज के ऊपर, इसीलिए इसको कंस्ट्रक्टिविज्म थियरी कही गई है। सो इसके फोर कंपोनेंट्स जो हमने डिस्कस किए, हम जिसमें जिस तरह से इसको पढ़ने वाले हैं, तो स्टार्ट करते हैं। पहला REPRESENTATION OF KNOWLEDGE। तो जब JEROME Bruner cognitive development of children में रिसर्च कर रहे थे तो उन्होंने थ्री मोड्स ऑफ REPRESENTATION बताए। REPRESENTATION क्या होता है समझते हैं। REPRESENTATION यानी आप कैसे कोई चीज़ प्रेजेंट करते हो, दैट इज REPRESENTATION। तो उनके हिसाब से हम थ्री स्टेजेस में REPRESENTATION करते हैं। पहला है एनेक्टिव REPRESENTATION, सेकंड है आइकॉनिक REPRESENTATION, थर्ड है सिंबॉलिक REPRESENTATION। सो फर्स्ट है एनेक्टिव REPRESENTATION। एनेक्टिव REPRESENTATION यानी कि एक्शन बेस्ड REPRESENTATION। इसके अंदर बच्चों की इंफॉर्मेशन स्टोर जो है वो एक्शन के फॉर्म में स्टोर होती है। बच्चों को पूरी दुनिया जो है वो अपने जो भी एक्शंस है उसके थ्रू याद होती है। ये स्टेज का टाइम पीरियड है ज़ीरो टू वन ईयर्स, यानी बच्चा जब से बॉर्न होता है तब से लेके एक साल तक वो जो भी चीज़ उसके दिमाग में इंफॉर्मेशन स्टोर होती है वो एक्शन फॉर्म में स्टोर होती है। उसे एक्शन याद रहते हैं, उसे उसका मीनिंग याद नहीं रहता है, उसका मतलब एग्जैक्ट उसको नहीं पता रहता है, बस उसे एक्शन याद रहती है सारे के सारे। उसकी मेमोरी के अंदर स्टोर उसकी एक्शन स्टोर होती है। फॉर एग्जाम्पल बच्चे जो गेम, बच्चे के, बच्चे को जो हम गेम देते हैं, रैटल जो होता है, जिसको, जिसको बजाने से आवाज़ आती है, तो उनको पता, वो हर एक फिर कोई भी चीज़ हाथ लगाते हैं तो वो उसी तरह से अपना बॉडी मूवमेंट करते हैं, अपना हाथ वैसे शेक करते हैं कि उनको लगेगा कि आवाज़ होगी, घुंघरू जैसी आवाज़ आएगी इसमें से, लेकिन वो नहीं आती है क्योंकि उनको उसके पीछे का नॉलेज नहीं पता कि ये रैटल नहीं है, ये कोई और ऑब्जेक्ट है। उनको बस वो एक्शन याद होता है कि वो हाथ ऐसे करेंगे तो वो आवाज़ आनी चाहिए। इसीलिए जब हम छोटे बच्चों से इंटरैक्ट करते हैं, बहुत छोटे बच्चों से, तो हम अपने फिजिकल एक्शंस का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं जिससे वो हमारे पे ध्यान देने लगे। तो फर्स्ट स्टेज है एनेक्टिव REPRESENTATION. सेकंड है आइकॉनिक REPRESENTATION. ये सेकंड स्टेज के अंदर हमारे अंदर जो भी इंफॉर्मेशन स्टोर होता है, अब वो पिक्चर फॉर्म में, आइकन्स, आइकन्स यानी कि पिक्चर फॉर्म में स्टोर होने लगता है। अब हमें वो एक्शंस के साथ उसके पिक्चर इमेजेस भी याद रहते हैं। सो, ये स्टेज है एक साल से लेके छः साल तक में, जिसके अंदर इंफॉर्मेशन हमारे अंदर विजुअली इमेजेस के अंदर, इमेजेस के फॉर्म के अंदर स्टोर होती है। इसीलिए हम समझते हैं कि हमें बच्चों को जब हम सिखाते हैं कोई चीज़ तो हमें डायग्राम का इस्तेमाल करना चाहिए, चार्ट्स का इस्तेमाल करना चाहिए, ताकि वो इमेज मेमोरी से वो ज़्यादा समझ में उनको याद रहे, वो चीज़ ज़्यादा उनको याद रहे। सो फॉर एग्जांपल अगर हम मैप्स ऑफ इंडिया सिखा रहे या बॉडी बॉडी स्ट्रक्चर सिखा रहे, तो हम अगर एक स्केलेटन या बॉडी पार्ट्स का जो इंटेस्टाइन स्ट्रक्चर अगर ऐसा जो भी सिखा रहे, वो अगर हम चार्ट में डायग्राम बनाकर या डायग्राम का इमेज दिखाकर उनको सिखाएंगे तो उनको वो इंफॉर्मेशन ज़्यादा समझ में आएगी, वो ज़्यादा याद रहेगा, उनके मेमोरी में अच्छी तरह से स्टोर हो जाएगा। So that is second stage, iconic representation. Third है सिंबॉलिक REPRESENTATION. ये चालू होता है आफ्टर सेवन इयर्स, सिक्स इयर्स तक आइकॉनिक था, seven years and onwards symbolic representation, यानी कि अब हमारा जो मेंटल एबिलिटी है, अब हम सिंबल्स को और नॉलेज को हम सिंबल्स के रूप में समझने लगते हैं। यानी कि लैंग्वेज एक तरह का सिंबल हो जाता है। मैथ्स के सिंबल्स की अगर बात करें तो प्लस माइनस, ये सब अब हमें समझ में आता है after the age of seven years. Symbols की भाषा हम समझ पाते हैं। ये एक एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट हो गया। So third stage symbolic representation में पूरी नॉलेज जो हम भी सीख, जो भी चीज़ हम सीखते हैं वो सिंबल्स के फॉर्म में स्टोर होती है। तो ये पूरा था हमारा first concept representation of knowledge. So second है SPIRAL CURRICULUM. सो ब्रूनर का ये मानना था कि बच्चों को हम कोई भी चीज़ सिखा सकते हैं अगर हम उसे बहुत ही सिंप्लीफाइड वर्जन से चालू करें तो। कोई भी कॉम्प्लेक्स आइडिया को अगर हम सिंपल करते जाएंगे और उसको लेवल्स में डिवाइड कर देंगे और एवरी टाइम ईच टाइम हम जब वो कॉन्सेप्ट की बात करेंगे तो हम एक लेवल बढ़ा देंगे।
वैसे अगर सिखाया जाए तो उसको SPIRAL CURRICULUM का मेथड कहते हैं। फॉर एग्जांपल मैथ्स के अंदर हम पहले बच्चों को फर्स्ट लेवल में हम सिखाते हैं कि नंबर्स क्या होते हैं। अब नेक्स्ट ईयर भी उनको सेम सब्जेक्ट होता ही है और अब नंबर्स भी टॉपिक होता है इस बार, लेकिन हम नंबर्स का आपस में रिलेशन उनको सिखाएंगे कि ग्रेटर नंबर क्या होता है, स्मॉलर नंबर क्या होता है। फिर नेक्स्ट हम उनको एडिशन सब्ट्रैक्शन सिखाएंगे। उसके बाद जैसे ही वो समझ जाएंगे वो कि लार्ज नंबर स्मॉल नंबर क्या होता है और एडिशन सब्ट्रैक्शन से क्या फ़र्क पड़ता है नंबर्स में, तो नेक्स्ट उसके आगे फिर से और कॉम्प्लेक्स आइडिया लेके जाएंगे मल्टीप्लिकेशन डिवीजन का। वो जब उनको समझ में आएगा तो और हम आगे लेके जाएंगे जिसके अंदर हम फिर एल्जेब्रा इंट्रोड्यूस करते हैं, जिसके अंदर हम एक्स फाइंडिंग द एक्स वाले सम्स करते हैं, फैक्टराइजेशन करते हैं। सो ऐसे करके स्टार्टिंग फ्रॉम द बेस हमने लेवल बढ़ाते गए। तो ये जो लेवल बढ़ाते गए और एक ही टॉपिक को विजिट किया हमने बार बार, revisiting the same topic, numbers के बारे में ही हम बार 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 पढ़ते जा रहे थे एंड फाइनली हमने सिंपल से कॉम्प्लेक्स आइडिया को समझ लिया। तो ये जो पूरा फॉर्मेट है उसी को कहते हैं SPIRAL CURRICULUM. तो ब्रूनर का मानना था कि बच्चों को हम कुछ भी सिखा सकते हैं अगर हम ये मेथड यूज करें तो। अब SPIRAL CURRICULUM के लिए उन्होंने कुछ प्रिंसिपल्स ऑफ इंस्ट्रक्शन दिए थे, तो वो क्या है, वो तीन प्रिंसिपल्स ऑफ इंस्ट्रक्शन देके गए थे। So principles of instruction by Bruner. So पहला प्रिंसिपल ऑफ इंस्ट्रक्शन है रेडीनेस। रेडीनेस में एकदम सिंपल सा बच्चा रेडी होना चाहिए इंस्ट्रक्शन न्यू नॉलेज गेन करने के लिए। तो उसके लिए हमें उसका पुराना पास्ट या पास्ट एक्सपीरियंस का जो भी नॉलेज है वो उसके ऊपर बेस करना चाहिए हमारा न्यू लर्निंग, ताकि वो इजीली सीखे। वरना अगर उसे कोई नॉलेज नहीं होगा रिगार्डिंग पहले नंबर्स का और मैं अगर उसे डायरेक्ट एडिशन सब्ट्रैक्शन बताऊं तो वो न्यू एक्सपीरियंस लेने के लिए रेडी ही नहीं होगा। सो रेडीनेस के अंदर a student should be made ready to acquire the new knowledge on the basis of past experience. उसको अगर पहले से उस टॉपिक के बारे में थोड़ा सा पता होगा तो वो न्यू उसके ऊपर जो हम नया एक्सपीरियंस उसको देंगे तो वो ईजिली उसको समझेगा और लर्न करेगा। सेकंड है स्पाइरल ऑर्गेनाइजेशन। सिंस ये SPIRAL CURRICULUM का ही प्रिंसिपल्स है तो इसके अंदर स्पाइरल ऑर्गेनाइजेशन की ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं कि इंफॉर्मेशन इंस्ट्रक्शंस ऐसे स्ट्रक्चर होने चाहिए, उसका स्ट्रक्चर ऐसा होना चाहिए कि वो स्टूडेंट को इजीली समझने में हेल्प करे, वो इजीली उसको समझ सके। And the last principle of instruction is going beyond the information given, यानी कि अब उसको हमने इतना सिखा दिया है कि अब उसको हम एक्सप्लोर करने के लिए दे रहे हैं मौका, जिसमें वो खुद आगे अपना दिमाग लगाकर आगे का सोच सके और प्रॉब्लम सॉल्व कर सके। सो यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस ऐसे डिजाइन करने हैं जिससे वो आगे अब खुद से बढ़ सके और खुद अपना दिमाग का इस्तेमाल करके प्रॉब्लम सॉल्व कर सके। सो, ये तीन थे principles of instruction under the section spiral curriculum. अब हमारा थर्ड मेन कॉन्सेप्ट हम पढ़ेंगे discovery learning. So last step जो हमारा था जिसके अंदर हम गोइंग बियॉन्ड द इंफॉर्मेशन की बात कर रहे थे, उसमें एक्चुअल में हमने बच्चे को इतना सिखा दिया है कि अब वो खुद से आगे प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है अपनी, वो खुद ही सॉल्यूशंस ढूँढने लग सकता है। इसीलिए ये नेक्स्ट आगे का हमारा कॉन्सेप्ट आता है DISCOVERY LEARNING का। Discovery learning is nothing but obtaining knowledge for oneself, खुद ही एक्टिव पार्टिसिपेशन करना और आंसर्स ढूंढना, खुद ही सॉल्यूशंस ढूंढना प्रॉब्लम्स के बारे में, that is called discovery learning. इसके अंदर टीचर्स को ऐसे एक्टिविटीज प्लान करके रखनी है जिसके अंदर स्टूडेंट मजबूर हो जाए कि उसे एक्सप्लोर करना पड़े, खुद ही आंसर्स को सर्च करना पड़े, इन्वेस्टिगेट करना पड़े, एंड ऐसे करके जब वो सीखेगा कोई चीज़ तो उसे हमेशा परमानेंटली वो चीज़ याद हो जाएगी। उसी को हम कहते हैं DISCOVERY LEARNING. अब ब्रूनर ने आगे THEORY OF INSTRUCTIONS दी जिसके अंदर उन्होंने फिर से चार एस्पेक्ट्स की बात की, जिसमें से पहला है predisposition to learn, सेकंड है स्ट्रक्चर ऑफ नॉलेज, थर्ड है इफेक्टिव सीक्वेंसिंग एंड फोर्थ है रीइंफोर्समेंट। अब ये जो पूरा लर्निंग है, ये जो इंस्ट्रक्शंस है, उसका THEORY OF INSTRUCTIONS ये कहता है कि पहला point predisposition to learner के अंदर रेडीनेस ऑफ लर्निंग, जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। रेडीनेस क्या होता है कि बच्चे को अगर कोई इंफॉर्मेशन पता है, पुराना पास्ट उससे रिलेटेड पता है, तो ही वो रेडी रहेगा to learn new thing about it. अगर उसको हमने कोई नॉलेज ही नहीं दिया है नंबर से रिलेटेड, एंड अगर हम उसको कॉम्प्लेक्स एल्जेब्रा डायरेक्ट सिखाने लगेंगे तो वो रेडी नहीं होगा पढ़ने के लिए। प्री डिस्पोजिशन टू लर्न, सीखने से पहले उसके दिमाग में कोई चीज़ें होनी चाहिए। इसके अंदर प्री डिस्पोजिशन टू लर्न के अंदर बच्चे का क्यूरियोसिटी लेवल, उसको सीखने का कितना इच्छा है, कितना इंटरेस्ट है, उसकी हॉबीज़ क्या है, ये सारी बातें भी इंक्लूड होती है। सो सेकेंड है स्ट्रक्चर ऑफ नॉलेज। ब्रूनर ने बहुत ही इंपॉर्टेंस दी थी स्ट्रक्चर ऑफ नॉलेज को। According to him categorising is fundamental process in structure of knowledge. Categorising जो हम आगे पढ़ने वाले हैं वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है स्ट्रक्चर ऑफ नॉलेज का। यानी कि जो भी हम करने वाले हैं, हमारा जो नॉलेज है उसको हमको एक स्ट्रक्चर फॉर्म में प्रोवाइड करना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप मैथ्स सब्जेक्ट को पढ़ाएँगे, मैथ्स सब्जेक्ट को आपने सबसे पहले डिवाइड कर देना है अलग-अलग चैप्टर्स के बीच में। तो ये जो चैप्टर्स आपने जो स्ट्रक्चर बना के रखा है चैप्टर्स का, और वो चैप्टर्स को बाद में आपने टॉपिक्स के अंदर डिवाइड करके रखा है, एक्सरसाइजेस के रूप में डिवाइड करके रखा है, तो ये जो पूरा स्ट्रक्चर आपने बना के रखा है उसी को स्ट्रक्चर ऑफ नॉलेज कहा जाता है, जिसके अंदर एक लर्नर को काफ़ी आसानी होगी सीखने में, समझने में, अगर एक प्रॉपर ऑर्डर और स्ट्रक्चर पैटर्न मौजूद होगा तो।
थर्ड है हमारा इफेक्टिव सीक्वेंसिंग। अब ये सेकंड से जुड़ा हुआ ही पॉइंट है। सीक्वेंसिंग का मतलब होता है ये जो हमने जो स्ट्रक्चर जो डिवाइड किया था ऊपर, उसको अब सही सीक्वेंस में लगाना। अगर मैं लास्ट चैप्टर पहले पढ़ाने लग जाऊं और फिर बेसिक चैप्टर लास्ट में पढ़ाऊंगा तो ये सीक्वेंस तो रॉन्ग हो जाएगा। तो मुझे पहले स्ट्रक्चर ऑफ नॉलेज करना है और उसके बाद मुझे सीक्वेंस भी सही लगाना है। सो सीक्वेंस, इफेक्टिव सीक्वेंसिंग तब होता है जब हम EASY टू डिफिकल्ट की तरफ बढ़ते हैं, सिंपल चीज़ें पहले और फिर धीरे धीरे डिफिकल्ट चीज़ें उनको पढ़ाते जाते हैं। तो that is effective sequencing. Fourth हमारा है रीइंफोर्समेंट। रीइंफोर्समेंट हम पहले भी पढ़ चुके हैं, बहुत ही आसान। रीइंफोर्समेंट में हमें, अ, उसके गुड बिहेवियर को, अ, रिवॉर्ड देना है और पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट भी होती है, नेगेटिव रीइंफोर्समेंट भी होती है। ये हम ऑलरेडी टॉपिक कवर कर चुके हैं। So reinforcement is nothing but कि उनका जो बिहेवियर हमें रिपीट कराना है तो हमें उनको रिवॉर्ड देना है और बैड बिहेवियर नहीं रिपीट कराना है तो पनिशमेंट का भी सहारा ले सकते हैं। So that is the theory of instruction, जिसके अंदर हमने 4 पॉइंट्स कवर किए। सो लास्ट हमारा मेन कॉन्सेप्ट फोर्थ वाला जो है कैटेगराइजेशन, उसकी बात करते हैं। ब्रूनर का मानना था कि हम हर चीज़, हर इंफॉर्मेशन को एक कैटेगरी में इन्वॉल्व कर देते हैं, एक कैटेगरी बना के रखते हैं। सो, जैसे कि फॉर एग्जांपल, जैसे आप डीमार्ट में जाते हो तो वहाँ पे आपको सेक्शंस मिलता है, फूड सेक्शन मिलता है आपको, अ, फिर क्लोथ सेक्शन मिलता है। तो ये सारे कैटेगरी है, अलग-अलग कैटेगरीज है। तो वैसे ही ब्रूनर का मानना था कि इंफॉर्मेशन हमारे दिमाग में हर एक, अ, कैटेगरी के हिसाब से स्टोर होती है। सो, उन्होंने 3 कैटेगरीज, अ, दिए थे। पहला है आइडेंटिटी कैटेगरी, सेकंड है इक्विवेलेंट कैटेगरी एंड फोर्थ है कोडिंग सिस्टम्स। सो फर्स्ट है identity category. Categories include objects based on their attributes और फीचर्स। तो यहाँ पर जो भी, अ, ऑब्जेक्ट होगा उसकी एट्रीब्यूट, उसके फीचर के बेस पे उसका हमने कैटेगरी किया रहेगा। जैसे कि, अ, फॉर एग्जांपल, अ, रेड एप्पल हो, ग्रीन एप्पल हो या ड्राई एप्पल हो, राइप एप्पल हो, एप्पल हमारे लिए एक ही कैटेगरी है, तो हमने उसकी आइडेंटिटी फिक्स रखी है एप्पल। अब वो ग्रीन हो रेड हो उससे फर्क हमें नहीं पड़ेगा, तो उसका एट्रीब्यूट के बेस पे हमने उसको एक कैटेगरी दे के रखी है एप्पल। सेकंड है इक्विवेलेंट कैटेगरी। इक्विवेलेंट यानी इक्वल कैटेगरी में डालते हैं अगर कुछ चीज़ों का फंक्शन सेम होता है। फॉर एग्जांपल अगर आप कहेंगे कि आपको भूख लगी है, आपको खाना चाहिए, तो खाना फूड, फूड के अंदर अब, अ, बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड हो सकती है। सो आप कोई एक पर्टिकुलर आइडेंटिटी नहीं दे रहे हो कि आपको पाव भाजी ही खानी है या आपको दाल रोटी ही खानी है, आप बस कह रहे हो कि आपको खाना खाना है। तो आपका यहाँ पे फंक्शन, खाना यहाँ पे फंक्शन होना चाहिए, पूरा होना चाहिए। तो फूड के अंदर बहुत सारा, अ, अलग-अलग अलग फूड आ सकता है, तो यहाँ पर इक्विवेलेंट कैटेगरी हो जाती है।
तो एक तरह से ऐसा समझ सकते हैं कि फंक्शनल कैटेगरी, अ, यानी कि फूड इक्विवेलेंट कैटेगरी, उसके अंदर हमारा आइडेंटिटी कैटेगरी कि आपको क्या फूड खाना है। तो let's say आपको एप्पल खाना है उसके अंदर, तो वो हो गया आपका identity category. So that is equivalent category and identity category. Third है हमारा कोडिंग सिस्टम। कोडिंग सिस्टम एकदम सिंपल है, जब हम, अ, कॉम्प्लेक्स चीज़ों को कोड वर्ड में कन्वर्ट कर देते हैं हमारे समझने के लिए, तो उसे कोडिंग सिस्टम कहते हैं। फॉर एग्जांपल रेनबो के कलर्स, सेवन कलर्स जो होते हैं उसका कोड हमने बनाया हुआ है VIBGYOR, V I B G Y O R, that is violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. उसे कोडिंग सिस्टम्स कहते हैं। इस तरह से हम इंफॉर्मेशन स्टोर करते हैं। तो that was three kinds of ways in which information हम कैटेगराइज करते हैं अकॉर्डिंग टू ब्रूनर। तो ये एक, अ, सिंपल चीज़ में आप याद रख सकते हो एंड होप आपको समझ में आया होगा। And please like the video, share the video, subscribe to the channel. Thank you, thank you so much.